नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Daily Study में। आज हम 500 प्लस प्रश्न सीरीज का पार्ट टू लेकर आया हूं, जो कि सिर्फ बिहार कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए इम्पोर्टेंट होगा। और पार्ट वन नहीं देखे हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से आप देख लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न, 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार की साक्षरता दर कितनी है? तो ध्यान रखिएगा, तिरसठ दशमलव बयासी प्रतिशत जो है 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार की साक्षरता दर है। अगला है, अठारह के विद्रोह में बिहार का नेतृत्व किसने किया था? तो आपको पता ही होगा, वीर कुंवर सिंह अठारह के विद्रोह का नेता थे, जो कि बिहार का नेतृत्व किया था। और 26 अप्रैल को बलिदान दिवस भी मनाया जाता है। अगला है, झारखंड के गठन के बाद बिहार विधान परिषद के कुल सदस्यों की संख्या कितनी है? तो ये होगा आपका पचहत्तर। अगला है, गुप्त राजा जिसने विक्रमादित्य की पदवी ग्रहण की वह कौन था? तो ये था आपका चंद्रगुप्त द्वितीय, और चंद्रगुप्त द्वितीय को ही विक्रमादित्य के नाम से भी जाना जाता है। अगला है, धर्मपाल के बाद पाल वंश का शासक कौन बना? तो ये बना था देवपाल। और आपको ये भी ध्यान रखना है, धर्मपाल ने बिहार के भागलपुर जिले में विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। अगला है 1920 में बिहार प्रांतीय सम्मेलन का बारहवां अधिवेशन कहाँ पर हुआ था? तो ये हुआ था भागलपुर में। अगला है, खोंड जनजाति बिहार के किस क्षेत्र में निवास करती है? तो ध्यान रखिएगा, खोंड जनजाति जो है भोजपुर के शाहाबाद में निवास करती है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है, एक प्रांत के रूप में बिहार को बंगाल से कब अलग किया गया? मोस्ट इंपोर्टेंट। तो ध्यान रखिएगा, एक प्रांत के रूप में बिहार को 1 अप्रैल 1912 को बंगाल से अलग किया गया था। आप ये बताइए कमेंट करके, बिहार दिवस कब मनाते हैं? कमेंट में बताना है। अगला है, क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का देश में कौन सा स्थान है? तो सही जवाब जो होगा आपका बारह, क्योंकि जम्मू और कश्मीर जो है अब दो भागों में बट गया है और ये जो है दो केंद्र शासित प्रदेश में बट गया है, जिस कारण से बिहार जो है तेरह के जगह अब बारहवां स्थान पे आ गया है। किस माध्यम से? क्षेत्रफल की दृष्टि से। अगला है, एशिया की सबसे बड़ी गोखुर झील कहाँ है? तो ये होगा आपका बेगूसराय, जिसका नाम है कांवर झील। अगला है, बिहार में रेल पहिया कारखाना किस स्थान पर स्थित है? तो ये होगा आपका बेला दरियापुर, जो कि सारण जिले में है। अगला है, पाल युगीन कलाकार धीमन और उसके पुत्र बिठपाल कहाँ के निवासी थे? तो ये था आपका नालंदा का। अगला है, धातु से बने सिक्के सर्वप्रथम किस काल में पाए गए थे? तो ये होगा आपका बौद्ध काल, जो कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व था।
आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है, नव नालंदा महाविहार किस लिए प्रसिद्ध है? तो ये होगा आपका पाली अनुसंधान के लिए नव नालंदा महाविहार प्रसिद्ध है। अगला है, खरवार आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो ये होगा आपका भागीरथ मांझी। मोस्ट इंपोर्टेंट, ध्यान रखिएगा, ये प्रश्न पूछा गया है, खरवार आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था बिहार में? भागीरथ मांझी। अगला है, घोघा झील कहाँ स्थित है? तो ये होगा आपका मनिहारी, मनिहारी कटिहार में है और यहीं पे घोघा झील स्थित है। अगला है, खुदा बख्श लाइब्रेरी की स्थापना कब हुई? तो ध्यान रखिएगा, खुदा बख्श लाइब्रेरी जो है पटना में स्थित है और इसकी स्थापना 5 अक्टूबर अठारह सौ इक्यानवे को की गई थी। अगला मोस्ट इंपोर्टेंट, सभी मनुष्य मेरी संतान है, ये कथन किसने कहा था? तो ये कहा था सम्राट अशोक। अगला है, पटना स्थित पत्थर की मस्जिद को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो ये होगा आपका संगी मस्जिद। ध्यान रखिएगा, पटना स्थित पत्थर की मस्जिद को संगी मस्जिद के नाम से भी जाना जाता है। अगला है, 16 अप्रैल 1930 को नमक कानून भंग करने के लिए पटना के किस स्थान को चुना गया था? तो ये होगा आपका नखास पिंड। अगला प्रश्न देख लेते हैं, अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी ने बिहार में सोरा के व्यापार पर एकाधिकार कब प्राप्त किया था? तो ये होगा आपका सत्रह सौ अंठावन ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, 1940 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का तिरपनवां अधिवेशन कहाँ पर हुआ था? तो ये होगा आपका रामगढ़। रामगढ़ जो है वर्तमान में झारखंड में स्थित है। भारत छोड़ो आंदोलन में राजेंद्र प्रसाद को गिरफ्तार करके किस जेल में रखा गया था? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न, तो ध्यान रखिएगा, भारत छोड़ो आंदोलन के समय जो है राजेंद्र प्रसाद को गिरफ्तार करके बांकीपुर जेल में रखा गया था और बांकीपुर पटना में स्थित है। अंतरिम सरकार में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद किस विभाग के मंत्री थे? तो ये था आपका खाद्य एवं कृषि मंत्री। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है, 2001 से 2011 के दशक में बिहार में सबसे कम जनसंख्या वृद्धि वाला जिला कौन है? तो ये होगा आपका गोपालगंज और इसकी वृद्धि दर जो है अठारह दशमलव तैंतीस प्रतिशत रही। अगला है 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार में, यानी कि प्रश्न जो है इस तरह से होना चाहिए, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत बिहार में जनसंख्या निवास करती है? तो ध्यान रखिएगा ग्यारह दशमलव तीस प्रतिशत। ध्यान रखिएगा पूरे भारत में जनसंख्या का ग्यारह दशमलव तीस प्रतिशत जो है बिहार में निवास करती है। अगला है अठारह सौ तीस के दशक में बिहार में बहावी आंदोलन का मुख्य केंद्र कहाँ था? पटना। कब? 1830 के बहावी आंदोलन का मुख्य केंद्र पटना था।
अगला है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व बिहार में कुंवर सिंह की मृत्यु के बाद किसने किया था? यह था आपका अमर सिंह। अगला है मोस्ट इंपॉर्टेंट बरौनी तेल शोधक जो कि बिहार के बेगूसराय जिले में स्थित है, यहाँ जो है पाइपलाइन कहाँ से जोड़ा गया है? तो ये होगा आपका नहरकटिया, नहरकटिया जो कि असम में है। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दीजिएगा और वीडियो को कम से कम आप एक लोग के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। और ये वीडियो आपको कैसा लगा आप नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और पार्ट वन आप नहीं देखे हैं तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं या फिर आपके स्क्रीन पर भी यहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे क्लिक करके भी आप देख सकते हैं। Thank you friends, thank you so much, bye bye, see you again the next video.